Hello friends, welcome to Meridean Overseas. आज हम बात करेंगे कि हम Australia एडमिशन के लिए फ़ंड्स कैसे दिखाएं। जैसे कि आप सब जानते हैं, अगर हम Australia में एडमिशन के लिए जाते हैं तो हमें लिविंग, ट्यूशन फीस और अलग अलग कुछ हेड्स होते हैं जिसके फंड्स हमें शो करने पड़ते हैं at the time of acceptance of offer, offer accept करने के लिए। वो फंड्स होते हैं, उसमें चार हेड्स होते हैं बेसिकली। सबसे पहला हेड है ट्यूशन फीस। अब इसमें ये ध्यान रखने वाली बात है, चाहे बच्चा एक साल के प्रोग्राम के लिए जा रहा है, दो साल के प्रोग्राम के लिए या तीन साल के प्रोग्राम के लिए, बट एडमिशन के टाइम ऑफ़र एक्सेप्ट करते समय हमें केवल एक साल के ही लिविंग ट्यूशन फीस दिखानी पड़ती है। ट्यूशन फीस के बाद दूसरा आता है head, that is living expenses. Living expenses वो हेड होता है जिसके अंदर बच्चे का रहना, वहाँ खाना, local conveyance, laundry bill, internet bill, utility bill, हर एक बिल इंक्लूड होता है। मतलब कहने का कि अगर लिविंग लिविंग एक्सपेंसेस एक ऐसा रिजर्व है जिसमें बच्चे वहाँ पर Australia में एक कैसे लाइफ जिएगा उसके सारे एक्सपेंसेस उसमें इंक्लूड होते हैं। Living expenses from visa point of view जो हमें मेंटेन करने होते हैं that is twenty one thousand forty one A U D. इसको हम I N R में कन्वर्ट करते हैं तो ये सवा ग्यारह लाख से साढ़े ग्यारह लाख के आसपास बैठता है। थर्ड पॉइंट आता है O S H C, overseas health care insurance student को परचेज करना पड़ता है at the time of acceptance. Overseas health care insurance बच्चा स्टडी टेन्योर का परचेज करता है। सेम जैसे कि एक साल के प्रोग्राम के लिए जा रहा है तो एक साल का, दो साल के प्रोग्राम के लिए जा रहा है तो दो साल का अपफ्रंट परचेज करना होता है, तीन साल चार साल के लिए तो according to duration of the study बच्चा overseas health care insurance purchase करता है। चौथा हेड आता है रिटर्न एयर फेयर, वहाँ से Australia से वापस आने का किराया। सो, वो हम एस्टिमेशन करते हैं twenty three to twenty five hundred A U D. Australia में बेसिकली हमें फंड शो करने पड़ते हैं। फंड्स हम कौन कौन फंड्स कौन कौन शो कर सकता है वो आते हैं हमारी स्पॉन्सर की कैटेगरी में। सो, स्पॉन्सर्स कौन कौन से होंगे? स्टूडेंट के लिए इमीडिएट स्पॉन्सर होते हैं उसके पेरेंट्स, फादर मदर। उसके अलावा स्टूडेंट्स अपने ग्रैंड पेरेंट्स को इंक्लूड कर सकता है, मतलब उसके दादा दादी या नाना नानी स्पॉन्सर कर सकते हैं। और तीसरा होता है सिबलिंग्स, अगर कोई बड़ा भाई है, बड़ी बहन है और वो बच्चे को स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो वो भी स्पॉन्सर कर सकते हैं। ये तो होगा इमीडिएट फैमिली। इसके अलावा अगर बच्चे के सपोज एक्सपेंसेस जो भी फाइनेंसेस मीट करने हैं उसमें दस पंद्रह परसेंट का कुछ कमी आती है और उस फाइनेंसेस को कंप्लीट करने के लिए हम स्टूडेंट के मौसी, बुआ, चाचा या फिर मामा, इन चार लोगों को भी इंक्लूड कर सकते हैं। बट आप कोशिश कीजिए कि इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स ही रहें, ज़्यादा लोगों को इंक्लूड ना करें, मैक्सिमम तीन ही स्पॉन्सर्स रखें, जैसे कि फादर मदर हो गए, आप ग्रैंड पेरेंट को इंक्लूड कर लें। या इन केस कोई सर, इन केस कोई कंडीशंस हैं, सपोज अगर स्टूडेंट के फादर स्पॉन्सर नहीं कर सकते हैं तो आप मदर को, ग्रैंड पेरेंट्स को, दोनों को ले सकते हैं। जिन भी लोगों को आप लेंगे उनकी हमें प्रॉपर आईडीज़ चाहिए होती है, उनके दो दो साल के आईटीआर्स चाहिए होंगे, पैन कार्ड, आधार कार्ड। अगर अगर स्पॉन्सर्स का बिजनेस है तो उनके बिजनेस आईडीज़, और अगर स्पॉन्सर्स जॉब में है, सैलरीड है, तो उनके सैलरी आईडीज़ और एम्प्लॉयमेंट आईडीज़ चाहिए होंगे। फंड्स शो करने के लिए अलग अलग फॉर्म है। सबसे पहला आता है सेविंग्स अकाउंट। सेविंग्स अकाउंट आपका चार से छः महीने पुराना होना चाहिए। इसके अलावा आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं एफडीज़। एफडी इंक्लूड करेंगे तो एफडी का सर्टिफिकेट और बैलेंस सर्टिफिकेट आपको दोनों रिक्वायरमेंट होती हैं। Same with savings account, saving account का स्टेटमेंट प्लस बैलेंस सर्टिफिकेट, ये दोनों चीज़ें चाहिए होंगी। इसके अलावा आप ले सकते हैं एडुकेशनल लोन। एडुकेशनल लोन अगर आप अप टू सेवन लैक्स लेते हैं तो बहुत सारी बैंक्स में आपको नॉन मॉर्टगेज मिल जाता है, और अप अबव सेवन लैक्स अगर आप लोन अप्लाई करते हैं तो you have to put collateral for that. So basically तीन मोटे मोटे ये फॉर्म्स हैं। इसके अलावा अगर आप इंक्लूड करना चाहें तो आप पोस्ट ऑफिस, अगर आपके पोस्ट ऑफिस में कोई एफ डीज़ हैं, आर डीज़ हैं या पोस्ट ऑफिस का अकाउंट है तो आप उस पोस्ट ऑफिस के अकाउंट को भी इंक्लूड कर सकते हैं। सेल ऑफ प्रॉपर्टी, अगर कोई आपने प्रॉपर्टी सेल करी है और अगर आप वो अमाउंट अपने सेविंग्स में डालकर अमाउंट शो करवाना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। बट उसकी कंडीशन ये है कि जो आपकी प्रॉपर्टी है उसकी रजिस्ट्री, जो सेल आप करेंगे उसकी रजिस्टर्ड सेल डीड होनी चाहिए, और जितना भी अमाउंट सेल रजिस्ट्री में लिखा होगा उतना ही आप अमाउंट शो कर सकते हैं अपने फंड्स के लिए। इसके अलावा काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका करंट अकाउंट होता है, सेविंग्स अकाउंट कम यूज़ करते हैं। सो आप करंट अकाउंट का अमाउंट अगर सेविंग्स में डालकर ट्रांसफ़र करते हैं with the letter head, with the authority, तो आप वो अमाउंट भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि जो भी आप अमाउंट डाल रहे हैं उसको जस्टिफाई कैसे किया जाए। सो जस्टिफिकेशन के लिए जैसे कि अगर आप स्पॉन्सर्ड ऐड करते हो तो जितने भी स्पॉन्सर्स ऐड कर रहे हैं, सैलरी स्लिप्स ऐड कर रहे हैं या जितने भी अलग अलग कंपोनेंट्स ऐड कर रहे हैं, उन सबको जस्टिफाई करने के लिए आपको एक फैमिली इनकम दिखानी पड़ती है। फैमिली एनुअल इनकम दिखती है आईटीआर के बेसिस पे। सो मिनिमम दस से बारह लाख की आईटीआर होनी चाहिए। अब ये दस से बारह लाख की आईटीआर या तो अकेले एक पेरेंट की हो या दो पेरेंट की हो या तीन पेरेंट की हो, इन ऑल हमें दस से बारह लाख की आईटीआर चाहिए होती है अगर आप ऑस्ट्रेलिया वीज़ा एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। To get more updates on GTE, on visa application, on admission procedure, do like this video, subscribe the channel and don't forget to press bell icon. Thank you.